Hello there, a very warm welcome to Just Speak English. आज हम लोग अगेन बहुत ही सिंपल फ्रेम देखने वाले हैं और ये फ्रेम्स हमें बताएंगे कि जो एक्शन पास्ट में स्टार्ट हुआ है और पास्ट में ही फिनिश हो गया है, उन सेंटेंसेस को हम कैसे ट्रांसलेट करें। जैसे कि मैं अपना काम कर चुका था या फिर मेरे आने से पहले वह जा चुका था। मतलब क्या हुआ, आपका जो एक्शन है वो पास्ट में स्टार्ट हुआ एंड प्रेजेंट तक पहुंचने से पहले ही वो क्या हुआ, फिनिश हो गया। आपका जो एक्शन है वो समहाउ पास्ट में ही ख़त्म हो गया। ऐसे सेंटेंसेस को या ऐसे फ्रेम्स को हम यहाँ पे देखते हैं पास्ट परफेक्ट के थ्रू, जहाँ पे हम यूज़ करते हैं आई हैड डन, मतलब कि सब्जेक्ट के साथ हैड लगाते हैं एंड then आ जाता है वर्ब की थर्ड फॉर्म, जैसे कि कंप्लीट का कंप्लीटेड, लर्न का लर्नड, या फिर any verb you can choose like go का गॉन। तो पहला सेंटेंस हम ले लेते हैं, उसके आने से पहले मैं जा चुका था। मतलब क्या है यहाँ पे, वह आया उससे पहले ही मैं जा चुका था, एक्शन जो है वो ओवर हो चुका था। सो आई हैड, अब जाने के लिए क्या यूज़ करते हैं, गो, गो की थर्ड फॉर्म चाहिए हमें। So I had gone before he came, उसके आने से पहले मैं जा चुका था। I had gone before he came. Now teacher chapter पढ़ा चुके थे या अध्यापक चैप्टर पढ़ा चुके थे, मतलब क्या है, जो एक्शन है आपका वो पास्ट में ही ख़त्म हो चुका था। इसको कैसे लिखेंगे, टीचर हैड का हैड ही रहना है, नो चेंजेस। पढ़ाने की थर्ड फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म क्या है, टीच, थर्ड फॉर्म हो जाती है taught. So teacher had taught, taught the chapter, teacher had taught the chapter, मतलब आपके टीचर आपका चैप्टर ऑलरेडी पढ़ा चुके थे, एक्शन खत्म हो चुका था। एक और ले लेते हैं, मम्मी खाना बना चुकी थी या फिर पापा के आने से पहले मम्मी खाना बना चुकी थी। सो हमारा एक्शन क्या है, खाना बनाना, जो ऑलरेडी खत्म हो गया है। कैसे लिखेंगे, मदर हैड, अब खाना बनाने के लिए हम दो वर्ब यूज़ कर सकते हैं, या तो आप कुक यूज़ कर लीजिए या प्रिपेयर यूज़ कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे कुक यूज़ करने वाली हूँ। मदर हैड कुक्ड, कुक का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, कुक्ड फूड।
And पापा के आने से पहले before father came. So mother had cooked food. Frames बहुत ही सिंपल हैं गाइज, जस्ट यूज जो भी आपका सब्जेक्ट है, लाइक जो एक्शन कर रहा है उसके बाद हैड के साथ थर्ड फॉर्म यूज़ कर लेना है। कोई भी लॉजिक इसके अलावा यहाँ पे नहीं है। I hope this is clear. Like I had done, teacher had taught, mother had cooked, right. अब इनके नेगेटिव्स देख लेते हैं। नेगेटिव देखने के लिए ध्यान रखिएगा, हमारा जो हेल्पिंग वर्ब है यहाँ पे वो हमारा है हैड, तो हैड से ही हम नेगेटिव बनाएंगे इसके। लाइक काम खत्म नहीं हो चुका था, जैसे कि टीचर चैप्टर नहीं पढ़ा चुके थे, नहीं पढ़ा चुके थे। मैं क्लियरली क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ कि जो एक्शन पास्ट में स्टार्ट हुआ वो ख़त्म नहीं हुआ है, negative. So had not, we will use here had plus not, and बाकी सब सेम रहेगा। जैसे कि टीचर, टीचर हैड नॉट, अब एज आई सेड बाकी सब सेम रहेगा, तो हमारा जो वर्ब का थर्ड फॉर्म है वो थर्ड फॉर्म ही आएगा। Teacher had not taught the chapter और लेसन। नेक्स्ट वन, पापा के आने से पहले मैं खाना नहीं खा चुका था, नहीं खा चुका था। So I had not eaten, right? I had not eaten meal before father came. Father came, पापा के आने से पहले मैं खाना नहीं खा चुका था। नेक्स्ट वन, बच्चे नहीं खेल चुके थे। So children had not played, और अभी then yet, children had not played yet, बच्चे अभी तक नहीं खेल चुके थे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे हम सिंपली हैड के साथ नॉट लगा दे रहे हैं, कोई भी लॉजिक यहाँ पे नहीं है। इनको अगर हम इंट्रोगेटिव्स में बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे? अच्छा चलिए इन्हीं से देख लेते हैं। जो हैड है आपका वो कहाँ पे आ जाएगा? यहाँ पे आ जाएगा। लेट्स जस्ट सी, ये इंट्रोगेटिव्स हैं तो हम इन पे इंट्रोगेटिव्स डाल लेते हैं। जो हैड है वो बिगिनिंग में आ जाएगा, देन सब्जेक्ट आएगा, और हैड का जो ये है आप ये अपर केस में यूज करेंगे। So it will go like had teacher taught the lesson. I guess ये मुझे इरेज ही करना पड़ेगा। Had teacher taught the lesson.
Here it is, had teacher taught the lesson. और क्या हम ले सकते हैं, क्या मैं खाना खा चुका था? हैड आई ईटन मील। क्या बच्चे खेल चुके थे? हैड चिल्ड्रन प्लेड वेल। क्या बच्चे अच्छे से खेल चुके थे? हैड चिल्ड्रन प्लेड वेल। अब यहाँ पे मैंने बहुत ही कॉमन से सेंटेंसेस लिए हैं, बट इस फ्रेम के थ्रू आप कोई भी सेंटेंसेस ट्रांसलेट कर सकते हो, कोई भी जो भी आपके सराउंडिंग में यू फील लाइक जो एक्शन है वो पास्ट में स्टार्ट हुआ और ख़त्म हो गया है, तो ऐसे फ्रेम्स को आप इजीली इसके थ्रू ट्रांसलेट कर सकते हो। अगर ये आपको पूरा कंटेंट समझ में आ गया है then thank you so much guys for watching this video.